नमस्कार दोस्तों इस वक्त मैं नियाले परिसर में हूँ जहां एस्परा के तरफ से सुद्ध सीतल पेजल यानि आरो का शुबारम जन्पद नियादीस अशो कुमार सत्तम जी दुआरा हुआ है आज एस्परा ग्रूप बात करें बलिया और गोरकपूर इन जगों से सारे ल चाहएं च्छाटन किया है जो यहाँ कचैरी के परिशर में लगा हुए बलिया सिविल कोट के परिशर में और हमारा उद्यस अब सेल के साथ-साथ सेवा में भी है और आगे इसको हम लो अगरसर जारी रखेंगे और प्रियास करते रहेंगे कि और मशीन बलिया को हम लो परदान करते रहें इस मसीन की जो छमता है वो 800-1000 लिटर प्रती घंटे की छमता है और सबसे खास बात यह है कि केवल मसीन को लगा देना यह उदेश से नहीं है इसका लाइफ टाइप मेंटेनेंस भी हमने अपने ही जी में रखा हुआ है ताकि इसकी सेवा लोगों को अगरसर मिलती रहे नियाले प्रिसर में जो आपने आरो का सिस्टम लगाया है यह कंपणिक तरब से यहां से कोई आवेदन हुआ था यह एक हम लोगा सी एसार फंड होटा है उस फंड से हम लोगों ने लगाया है और बाकी हम लोग यहां पर मुक्य जो जिला जिला से स्रीयसोग कुमार सफ्तन जी उनसे पर्मिशन लिया था और करते कराते दो महीने में हमने यह यहारो मशीन लगा दिया है आज पहला उद गाटन यहां बलिया परिशन यहां सिविल कोट में हुआ है और दूसरा कल जिला परियास अच्छा है वाले जाइगा ठोड़ने और द्रशान के वाधिकारी लें जतने दूर दूर से तमाम लोग ने वो सारे लोग जो है इस गलाब लेंगे आई बात करते हैं जी और भी लोगों से साथियों से जिनके प्रयास से आज का जो काईकरम एश्परा के तरफ से हुआ है अब देख सकते हैं कि यहां पे एश्परा फाउंडेशन हरी परसाद गोपी किस्ते सरा प्राइबेट लिम है अगर इंसान को इस गर्मी में जल मिल जा हो भी सीतल जल भी ठंडा जल तो लगाने वाले लोगों को बड़ा आश्रबाद मिलता है तो तमाम आज इस आयोजन में जुड़े अधिवक्ता न्याइक अधिकारी पत्रकार बैपारी सभी लोगों ने आज के इस आउश्परा गुरूप को बढ़ाई दी है और मैं भी बढ़ाई देता हूं कि आज के आश्रब पर इतना बेहतर कायकरम इनके द्वारा किया गया है फिर हम आपसे जुड़ेंगे तब तक रितना ही जुड़े रहम से बली आज कल से मैं रोसन जैसवाल नमस्कार